तो एक्सेसाइज सेविन एका लास क्लास में हम कुश्यन नमर नाइन तक कर चुके अब हम देख लेते हैं कुश्यन नमर टैन find the angle whose complement is one third of its supplement एक ऐसा एंगल find करना है जिसका complement उसके supplement का one third के एक वाल है तो सबसे पहले तो मैंने माना कि जो angle मुझे निकालना है वो है angle one ठीक है अब मैं angle one का जो मुझे निकालना है वो है angle one तो इस angle one का complement लख लेता हूँ पहले तो तो complement of angle 1 ये मैंने माना किस के एकवल? angle 2 के एकवल angle 1 का complement कौन है? angle 2 इस बात का meaning ये है कि अगर angle 1 में angle 2 को add करने है तो sum कितना आएगा? 90 degree ठीक है? तो ठीक है अब यहां से अगर angle 2 की अगर हमें कभी जरूरत पड़ी तो इसको हम क्या लिख लेंगे? 90 minus angle 1 ऐसे ये हमने एक equation मानकर छोड़ दिया ठीक है? अब फिर से angle 1 का अब हम लिखते है supplement क्या लिख लेते है? supplement of angle 1 ये किस के एकवल है? ये हमने माना angle 3 के एकवल angle 1 का supplement कौन माना मैंने? angle 3 इस बात का meaning ये है कि angle 1 का supplement है अगर angle 3 तो ये angle 1 में add करने पर angle 3 कितना answer आता होगा? 180 degree ठीक है? ठीक है ना बैरवचो? कितना answer आता होगा? 180 degree आता होगा अच्छा अब यहां से अगर हमें angle 3 की का भी जरूरत पड़ी तो इसको हम क्या लिख पाएंगे? 180 minus angle 1 ये हमारे पास second equation आ गई ये angle 1 में अधर ले जाकर लिख दिया minus में ठीक है? तो ये तो angle 1 का मैंने complement of supplement लिख लिए अब according to question आप देखो उसने question में क्या कहा है? question में उसने कहा है कि जो complement है complement of angle 1 वो किसके equal है? one third किसके supplement of angle 1 के supplement of angle 1 उसने बोला है किसी एक angle किसी angle का कौनसा angle? angle 1 का angle 1 का complement one third है किसका? उसके supplement के angle 1 के supplement के complement of angle 1 हमने कितना माना है? angle 2 equal है 1 by 3 of supplement of angle 1 supplement of angle 1 कौन है angle 3 चीक है अब यहाँ से angle 2 को हम क्या लिख सकते है यह हमने पहले निकाल कर रख लिया था 90 minus angle 1 तो angle 2 की जगे क्या लिख देंगे 90 minus angle 1 equals to 1 by 3 और angle 3 को हम क्या लिख सकते है यह हमने पहले निकाल कर रख लिया 180 minus angle 1 180 minus angle 1 now ये 3 इदर multiply में आ जाएगा so 3 into 90 minus angle 1 equals to में क्या बच जाएगा इदर 180 minus angle 1 अब इस 3 का अंदर multiply करा दीजिए so 3 का multiply 90 में कराएंगे तो ये कितना बनेगा 270 ठीक है और 3 का multiply angle 1 में करा दो तो कितना आ जाएगा thrice of angle 1 और ये सब किसके equal चल रहा है ये सब equal चल रहा है 180 minus angle 1 के 180 minus angle 1 इसके equal चल रहा है ठीक है अब क्या करोगे आप ये 270 ऐसी लिखा रहा है ने दो 180 इदर लाकर minus करा दो ठीक है और ये thrice of angle 1 है ये उदर ले जाओ ये plus का हो जाएगा thrice of angle 1 और पहले से वहाँ पर क्या चल रहा है angle 1 अब 270 मैंसे 180 minus करा दो कितना आ जाएगा 90 ओके equals 2 और इदर thrice of angle 1 मैंसे एक angle 1 minus करोगे तो कितने बचेंगे 3 मैंसे अगर 1 minus हो जाएगा तो 2 बचेंगे 2 of angle 1 twice of angle 1 ठीक है ना अच्छा अब ये 2 divide में लेकर आ जाओ 90 divided by 2 तो यहाँसे 2 से डिवाइड करा होगे तो कितना आ जाएगा 45 डिगरी यह हमारे पास किसका answer आ जाएगा angle 1 का जो कि हमारा required angle था तो हमारा जो required angle था वो हमने starting में क्या कर लिया let कर लिया, let required angle क्या है, angle 1 अब angle 1 का compliment लिखा मैंने मैंने माल लिया कितना let कर लिया, let complement of angle 1 is किसका कितना माल लिया, angle 2 इस बात का मीनिग यह हो गया, कि अगर angle 1 का compliment angle 2 है तो angle 1 और 2 का sum कितना होगा, 9 डिगरी, अब यहाँ से हमने क्या कि angle 1 उतर लिया कर minus में लिख लिया तो इससे हमारा angle 2 की अगर हमें कभी जरूद पड़ेगी, तो हम क्या लिख पाएंगे 90 minus angle 1 इसी तरह से हमने यह let कर लिया कि हमने माना कि supplement of angle 1 किसके एकवल है, angle 3 के, कोई भी आप angle मान सकते हो, मैंने angle 3 नाम दे दिया इस बात का meaning यह हो गया, कि angle 1 का supplement अगर angle 3 है तो 1 और 3 अगर add के जाएंगे तो उनका sum कितना आएगा, 180 degree यहाँ से हमने क्या किया angle 1 को उदल ले जाकर, minus में लिख दिया तो इससे angle 3 की value हमारी आ गई, in the term of angle 1 कितनी आई, 180 minus angle 1 अब हम question पर आजाते है question में उसने कहा कि जो आपका required angle है उसका compliment 1 by 3 times है, किसके required angle के supplement है ठीक है, तो compliment of angle 1 हमने क्या माना था angle 2, वो हमने यहाँ लिख दिया और angle 1 का supplement हमने किसको माना था angle 3 को, वो हमने यहाँ लिख दिया अब angle 2 की जगर हमें जरूरत पड़ेगी तो मुससे क्या लिख सकते है 90 minus angle 1 और angle 3 को हम क्या लिख सकते हैं 180 minus angle 1 इसको थोड़ा सा solve करो solve करके आपके पास क्या आ जाएगा angle 1, जो कि आपका required angle है तो कितना answer आ जाएगा 45 degree, यह बिलकुल आसान है ठीक है न, अच्छा अब इसके बाद next next प्यारे बच्चों हमारे पास है question number 11 देखे लिए ध्यान जीजिए question number 11 क्या है 2 complementary angles are in the ratio 4, ratio 5 find the angle तो उनका ratio given है हमें 2 angles का ratio कितना given है यह ratio हमारे पास है 4, ratio 5 तो मैंने माना कि वो angle क्या रहे होंगे let the angles are what 4x and 5x यह मैंने अपनी तरफ से मान लिया कि angle क्या रहे होंगे 4x रहे होंगे और 5x रहे होंगे चीक है अच्छा अब क्योंकि यह complementary angle है according to question अगर हम देखें तो यह दौनों angle कैंसे है complementary है तो इनका sum कितना रहा होगा तो answer है कि 4x और 5x क्योंकि यह complementary angle है इसलिए इनका sum रहा होगा 90 degree ओके अब 4x और 5x एड कर आगर कितना बन जाएगा 9x एक कोस्टू क्या चल रहा है 90 degree 9 से इसको divide करा दो 90 upon 9 कितना आज जाएगा 10 यह हमारे पास किसकी value आई x की value आई लेकिन हमें जो angle निकालने है वो angle जो है वो कौन कौन से angle है 4x और 5x तो पहला angle जो है फर्स्ट angle वो 4x के equal है तो 4 into x की value कितनी है 10 यह x की value यहाँ put कर दो तो इसका मतलए angle कितना रहा होगा 40 degree और जो second angle है वो हमारे पास कितना माना था आपने 5x तो 5 into x की value कितनी 10 तो वो यहाँ पर put कर दो तो कितना answer आजाएगा 50 degree यह आपके प्यारे बच्चों answer आजाएगा तो फिर से 2 complementary angle है उनका sum हमें given है कितना उनका ratio हमें given है कितना 4 ratio 5 तो अगर 2 angle का ratio 4 ratio 5 है तो मैंने माना कि वो angle क्या रहे होंगे 4x and 5x ठीके न अब क्योंकि वो complementary angle है इसलिए उनका sum कितना होगा उन दोनों angle का sum 90 degree तो यहाँ से हमारे पास solve करके किस की value आजाएगी x की value वो x की value उठाकर आप यहाँ पर और यहाँ पर उठ करोगे तो आपके पास answer आजाएगे तो यह बिल्कुल आसान वाला question है question number 11 इसके बाद next question number 12 दिखा देता हूँ question में उसने बोला है find the value of x for which this angle and this angle are complementary angle दो angle हमारे पास given है एक तो angle 1 इसको नाम दे देता हूँ चलो 2x minus 5 minus 10 इस तरह से ठीक है ना इस तरह से आपके पास 2 angle given है अब यह दोनों angles कैसे है complementary angle तो angle 1 और angle 2 अगर यह complementary angle है तो आपको पता है इन दोनों का sum कितना होगा 90 degree ठीक है ना इन दोनों का sum कितना होगा 90 degree तो angle 1 की जगा आप put कर दो क्या value given है उसकी first angle है हमारे पास 2x minus 5 plus angle 2 की value हमाएं कितनी given है x minus 10 equals to कितना 90 degree अच्छा अब 2x और x मिलकर कितना हो जाएगा 3x और minus 5 और minus 10 मिलकर कितना हो जाएगा minus 15 equals to क्या 90 ऐसा हो जाएगा अच्छा अब यह जो minus 15 आया है यह उदर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा तो यहाँ पा लिख लीजिए 3x equals to 90 plus 15 ओके इनको add करा दीजिए तो यह कितना बन जाएगा हमारे पास 105 और इधर क्या चल रहा है 3x 3 से divide करा दो इसको तो 105 upon 3 3 से divide करा होगी तो यह कितने time cancel होगा 3 5 35 ठीक है ना यह हमारे पास x की value आ जाएगी जो उसने question पर पूछी होई है तो बिल्कु सिंपल है यह जो angle है और यह जो angle हमें given है यह दोनो angle कैसे angle है complimentary angle तो इनका sum किसके equal लिख दो इनका sum 90 degree के equal लिख दो और फिर थोड़ा इसा plus minus करोगे तो solve होकर किसकी value आ जाएगी x की value तो यह थे प्यारे बच्चों आपके supplementary and complementary angles पर बेस्ट आपकी exercise और यह थी exercise 7A complete